योगी सरकार का सफल सडक बनाने का वादा लगता है पूरा होना मुश्किल है लगबग 25 करोड की लागत से बनी सडक मुश्किल से 4 या 8 महीने भी नहीं टिक पाती बारिश की चंदबूनों ने लोक निर्मान विभाग में ठेकेदारों की पोल खोल दी है चलिए दिखाते हैं इस पर हमारे एक खास रिपोर्ट यह तस्फीरे जो आप देख रहे हैं बलदेव सादाबाद सडक की है जो पिछले साल करीब 25 करोड रुपे की लागत से बनाई गई थी निर्मान के 8 महीने बाद ही सडक का टूटना शुरू हो गया वहीं विभागे अधिकारियों के अनुसार एक साल की सडक की जिम्मेदारी ठेकेदार की होती है पर अब ऐसा लग रहा है कि ठेकेदार अपनी जिम्मेदारीों से मूँ फे रहा है अगर हर वर्ष 25 करोड रुपे सरकार सिर्फ एक सडक बनाने पर खर्च करेगी तो वहीं जब विभागे अधिकारियों से इस बारे में जानकारी ली गई तो कोई भी अधिकारी कैमरे के आगे बोलने से साफ बचता नजर आया कैमरे के आगे चाहे कोई ना आये लेकिन सडक पर दिखते ये कड़े और तूटी हुई सडक अपने आप में पूरी कहानी बयान कर रही है शेत्रिये लोगों ने इसकी शिकायत प्रशासन से भी की लेकिन डियेम के निकदेश के बार भी ठेकेदार ने सडक में घटिया निर्मान सामगरी ही लगाई आपको बता दिन सडक पर सफेद पट्टी डलवा कर अंतिम रूप जब दिया जा रहा था तबी बारिश होते ही सडक उखड गई और ठेकेदार के काम का परदा फाश हो गया बलदेव राजवा से लेकर महावन राजवार तक जगा जगा सिर्फ कड़े नजरा रहे हैं सडक बैठ गई है और उसमें दरारे पड़ गई हैं एक तरफ योगी सरकार सडकों के कड़े मुक्त करने के आदेश विभाग को दे रही है तो वहीं विभागी अर्दिकारी और ठेकेदार अगर 25 करोड की लागत से सिर्फ एक सडक बनाएंगे जो 8 महीने भी ठीक से नहीं चल पाएगी तो योगी सरकार का कभी भी गड़ा मुक्त सडकों का सपना पूरा नहीं हो पाएगा ये एक गंभीर मामला है जिसकी कहनता से जाज होनी चाहिए दोशी अधिकारि ठेकेदारों के खिलाफ सक्त से सक्त कारवाई की जानी चाहिए कि तब योगीजी का गड़ा मुक्त सडकों का सपना पूरह हो सकेगा। पूरे प्रदेश में एक मिसाल कायम होगी और वही अधिकारियों वठे के दारों के लिए एक सक्त संदेश जाएगा। अगर आप गलत काम करेंगे तो आपके खिलाब कारवाई की जाएगी। अब देखना ये होगा कि योगी सरकार इन भरष्ट अधिकारियों और ठेकेदारों के खिलाफ किस तरीके से कारवाई करती है। मधुरा से लोकेश सैनी के साथ शिव्ट प्रकाश की रिपॉर्ट करता करता है।